दोस्तो आज के हमारे इस वीडियो का टोपिक है कि Dual Starter की Remote Wiring कि इस तरीके से किये जाती है दोस्तो आभी जो आपके सामने इस Starter दीक रहा है यह Siemens Company का Direct Online Starter है मतलब Dual Starter है तो इस Starter की मैं आपको Remote Wiring कर के बताँगा तो दोस्तो बने रहेगा लास तक इस वीडियो में connection किया हुआ है देखिए इस तरीके से जो ये connection किया है इसको local wiring बोलेंगे ये देखिए इस तरीके से जो wiring की गई है इसको बोलेंगे local wiring ठीक है दोस्तों एदि हम इसी starter को कही दूर से इस push button से दुवारा own करें और इस push button की दुवारा off करें तो इन push button में जो wiring की जाएगी इसको बोलेंगे हम remote wiring ठीक है मतलब starter के पास न जाना पड़े और कई दूर से इसको operate करें तो इसकी wiring किस तरीके से की जाएगी वो मैं आपको बताता हूँ ठीक है तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको start push button की wiring करके बताऊंगा तो इसके लिए मैं दो wire ले लूँगा इस तरीके से दे इसमे एक wire connect कर दूँगा इस तरीके से अ-तर के दीक ffffff है दोस्तों जो हमारा ओन push button है इसमें no contact होता है दीक हिए no contact है तो इसमें लिए न lorsqu् इस तरीके से connection कर दिया ठीक है अब अब ये दो वायरों को स्टाटर में किस तरीकी से कनेक्ट करना है वो मैं आपको बताता हूँ ठीक है इस वायर को में एनो कॉंटेक्ट है ठीक है तो इसमें इस तरीके से कनेक्ट कर दूँगा देखे इस तरीके से एक वायर को मैंने कनेक्ट कर दिया अब दूसरे वायर को मे यह नो कॉंटेक्ट का दूसरा वाला पॉइंट है यह दूसरा वाला पॉइंट है उसमें इस तरीके से कनेक्ट कर दूँगा ठीक है यह देखी दोस्तो दोस्तो इस तरीके से हमारा ओन पूस बटन का कनेक्शन हो गाए ठीक है दोस्तो जैसे हम इस पूस बटन को प्रेस करेंगे तो स्टाटर हमारा ओन हो जा रहा है देखिए और स्टाटर को ओप करने के लिए हमें इस पूस बटन को प्रेस करना पड़ेगा देखिए इस तरीके से और ओप करने के लिए हमें इस टाडर के पास आगे इस push button को प्रेस करना पड़ रहा है ठीक है इस तरीके से तो दोस्तों आब ओप push button का connection की इस तरीके से किया जाएगा ओप मैं आपको बताता हूँ ठीक है तो दोस्तों उसके लिए मैं दो wire ले लूँगा इस तरीके से और उसको मैं NC contact देखिए यह NC contact है उसके एक terminal से मैं connect कर दूँगा देखिए और दूसरे wire को मैं इधर connect कर दूँगा इस तरीके से देखिए दोस्तों जो हमारा O push button है इसमें NC contact होता है इसको NC contact बोलेंगे ठीक है और O push button में यह No contact होता है ठीक है तो इसमें दो wire है इसको किस तरीके से connect करेंगे O मैं आपको बताता हूँ ठीक है तो दोस्तों हमारा जो यह link लगा हुआ है देखिए यह वाला जो link लगा हुआ है इसको निकाल देंगे देखिए इस तरीके से यह देखिए दोस्तों दोस्तों हमारा जो link लगा हुआ था NC के 95 नमबर से यहां पे लगा हुआ था तो इस link को मैं निकाल लूँगा इस तरीके से ठीक है इसकी जरुवत नहीं है हमको अब इस wire को मैं ठीक है अब इस wire को मैं यहां पे connect कर दूँगा देखिए इस point पे इस तरीके से connect कर दूँगा अब इस wire को मैं इस पिंचान में नमबर में इस तरीके से connect कर दूँगा देखिए देखिए दोस्तों देखिए दोस्तों ओप push button का wire मैं ने एक यहां पे लगाया यह देखिए यह पॉइंट पे लगाया और दुसरा यह ओर लोड रिले के पिंच्यान में नमबर पे लगाया इस तरीके से ठीक है अब देखिए दोस्तों जैसे हम एनो पूस बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा स्टाटर ओन हो जा रहा है देखिए अब ओफ पूस बटन को प करेंगे और यहां से ओफ करेंगे तो ओफ हो जा रहा ठीक है अब स्टाटर को हम यहां से ओन करेंगे और यहां से ओफ करेंगे ठीक है यह इस तरीके से ओन ओफ हो रहा है देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको कनेक्शन करना है दोस्तों यह छोटा सा वीडियो दी आपक को सस्क्राइब करे ठाइंक्यू